वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, वीडियो में जो भी विंडोज और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ट्रिक्स दिखाई जाती है वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस से, सीखने के मकसद से दिखाई जाती है। हम किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटी के लिए इन्हें इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देते। आप यदि कभी किसी को नुकसान पहुंचाने के मकसद से इन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं तो आप पर कोई भी उचित कानूनी कार्रवाई हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपनी विंडोज ग्यारह प्रो एडिशन को फिर से विंडोज ग्यारह होम में डाउनग्रेड कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले विंडोज ग्यारह की आईएसओ फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा। इसलिए हम सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट से लेटेस्ट विंडोज ग्यारह की आईएसओ फाइल को डाउनलोड करेंगे। इसके लिए हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे विंडोज ग्यारह आईएसओ डाउनलोड और एंटर करके जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी उसे ओपन कर लेंगे। अभी हम माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं। पहले हम आईएसओ फाइल को सेलेक्ट करते हैं, फिर डाउनलोड बटन को क्लिक करते हैं। उसके बाद हम यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं, इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट, फिर कंफर्म बटन को क्लिक करते हैं। यहाँ एक ही ऑप्शन है चौंसठ बिट, इसे सेलेक्ट करते हैं। विंडो की आईएसओ फाइल हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगी। आईएसओ इमेज कितनी देर में डाउनलोड होगी वो आपकी इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करेगी। इसके बाद हम इस आईएसओ फाइल की फाइल्स को विनरार या सेवन जिप की सहायता से एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। इसके लिए हम फाइल पर राइट क्लिक करेंगे और विनरार को सेलेक्ट करके एक्सट्रैक्ट टू और जो भी फाइल का नाम है उस नाम के फोल्डर में सभी फाइल्स को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। जब सभी फाइल्स फोल्डर में एक्सट्रैक्ट हो जाएंगी, हम इस फोल्डर को मिनिमाइज कर देंगे और अपने डेस्कटॉप पर आ जाएंगे। यहाँ आकर हम रजिस्ट्री एडिटर की फाइल्स में कुछ चेंजेस करेंगे, जिसके लिए हम विंडो प्लस are का बटन प्रेस करेंगे। रन विंडो खुल जाएगी। उसमें हम टाइप करेंगे रेगेडिट और ओके बटन को प्रेस करेंगे, जिससे रजिस्ट्री एडिटर खुल जाएगा। फिर हम एच की लोकल मशीन में जाएंगे, फिर सॉफ्टवेयर में, फिर हम माइक्रोसॉफ्ट में जाएंगे और फिर विंडोज एन टी, उसके बाद करंट वर्जन को ओपन करेंगे। यहाँ हम पहले कॉम्पोजिशन एडिशन I D इस फाइल को ओपन करेंगे और इसमें कोर लिख देंगे। फिर हम एडिशन I D इस फाइल पर डबल क्लिक करके इसे ओपन करेंगे और इसमें भी कोर लिख देंगे। इसके बाद हम प्रोडक्ट नेम इस फाइल को ओपन करेंगे और इसके नाम के पीछे प्रो से होम कर देंगे। ये चेंजेस करने के बाद हम बैक आके फिर से मेन लोकेशन पर आ जाएंगे। अब हम फिर से एच की लोकल मशीन में जाएंगे, फिर सॉफ्टवेयर में, फिर wow six thousand four hundred thirty two node, फिर हम माइक्रोसॉफ्ट में जाएंगे और फिर विंडोज एन टी, उसके बाद करंट वर्जन को ओपन करेंगे। यहाँ भी हम पहले कॉम्पोजिशन एडिशन I D इस फाइल को ओपन करेंगे और इसमें कोर लिख देंगे। फिर हम एडिशन I D इस फाइल पर डबल क्लिक करके इसे ओपन करेंगे और इसमें भी कोर लिख देंगे। इसके बाद हम प्रोडक्ट नेम इस फाइल को ओपन करेंगे और इसके नाम के पीछे प्रो से होम कर देंगे। ये चेंजेस करने के बाद हम रजिस्ट्री एडिटर को बंद कर देंगे।
अगर आपको ये चेंजेस करने में दिक्कत आए तो आप इस कोड को वीडियो के डिस्क्रिप्शन से कॉपी करेंगे, फिर डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करके नई टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्रिएट करेंगे, उसे ओपन करके ये कोड उसमें पेस्ट कर देंगे। फिर ऊपर फाइल्स में जाकर सेव एज को क्लिक करेंगे, लोकेशन में डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे और इस फाइल को downgrade dot R E G करके सेव कर देंगे। उसके बाद ये रजिस्ट्री फाइल आपके डेस्कटॉप पर सेव हो जाएगी। फिर आप इस फाइल पर डबल क्लिक करेंगे, फिर यस प्रेस करके परमिशन देंगे। फिर एक पॉपअप आएगा, are you sure you want to continue. आप यस बटन को प्रेस करेंगे, फिर आपको मैसेज आएगा जो कि वैल्यूज़ आपकी फाइल में थी वो आपकी रजिस्ट्री में सक्सेसफुली ऐड हो गई है। आप ओके बटन को प्रेस कर दे, अपने आप ही वो की वैल्यूज़ चेंज हो जाएंगी जो अभी हमने मैनुअल चेंज की थी। अब पहले मैं आपको दिखा देता हूँ हमारी विंडोज का एडिशन। इसके लिए मैं विंडो आइकॉन को क्लिक करता हूँ, फिर सेटिंग में जाता हूँ, फिर राइट साइड में सबसे नीचे आके अबाउट पर क्लिक करता हूँ। यहाँ नोट कीजिए विंडो का एडिशन अभी इलेवन प्रो है। इसे बंद करके अब हम विंडोज की फाइल के फोल्डर में चलते हैं। यहाँ हम सेटअप फाइल को डबल क्लिक करके रन करते हैं। अब हम विंडो को रिपेयर करेंगे ना कि इंस्टॉल। आप इस लिंक को क्लिक करेंगे, उसके बाद विंडोज अपडेट्स को not right now select करेंगे, फिर नीचे I want to help make the installation better इसे अनटिक कर देंगे और नेक्स्ट बटन को प्रेस करेंगे। विंडो इलेवन का सेटअप आपके पीसी की कॉन्फ़िगरेशन को चेक करेगा। कुछ समय वेट करें, उसके बाद आप applications notice and licence terms को एक्सेप्ट कर दे। आप कुछ टाइम वेट करें, फिर आपको रेडी टू इंस्टॉल लिखा मिलेगा। आप यहाँ चेंज what to keep इस लिंक पर क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ तीन ऑप्शंस मिलेंगे, keep personal files and apps, keep personal files only और नथिंग। आप यहाँ कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, पर मैं यहाँ first option keep personal files and apps ये सेलेक्ट कर रहा हूँ, जिससे मेरा डाटा लूज ना हो। अब मैं नेक्स्ट बटन को प्रेस करता हूँ, फिर एंड में इंस्टॉल बटन को प्रेस करके प्रोसेस को स्टार्ट कर देता हूँ। इसके बाद आपकी इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। आप स्क्रीन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते जाए। यदि आपसे विंडोज की टाइप करने को कहा जाए और यदि आपके पास की है तो अपनी की टाइप करके प्रोसेस को आगे बढ़ाए, नहीं है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में की दे दूंगा, वो डाल के प्रोसेस को कंटिन्यू करें। इस प्रोसेस में टाइम तो लगेगा, इसलिए इंतजार करें। एंड में आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा और आपका डेस्कटॉप आपके सामने होगा। आपकी फाइल्स, ऐप्स और डाटा इस प्रोसेस से लॉस नहीं होगा। प्रोसेस के कंप्लीट होने के बाद हम विंडो आइकॉन पर क्लिक करेंगे, फिर सेटिंग में जाएंगे और फिर अबाउट में जाकर चेक करेंगे कि हमारी विंडो का एडिशन अब डाउनग्रेड हुआ कि नहीं। रिजल्ट आपके सामने है। ये विंडो अब विंडोज इलेवन होम है। अब हम नीचे जाके प्रोडक्ट की एंड एक्टिवेशन पर क्लिक करते हैं। मेरी विंडो एक्टिवेट शो हो रही है।
यदि आपकी विंडो not activate show हो तो विंडो परमानेंट एक्टिवेशन का वीडियो ऊपर कार्ड या आई बटन में है, आप जाके वीडियो देखें और प्रोसेस को फॉलो करें, आपकी विंडो एक्टिवेट हो जाएगी। हम विंडो के प्रो एडिशन में ग्रुप पॉलिसी एडिटर की सेटिंग्स के लिए गए थे, पर अब हम फिर से विंडो इलेवन होम पर आ गए हैं। कैसा रहेगा यदि हम ग्रुप पॉलिसी एडिटर की सेटिंग्स इसी होम एडिशन में कर पाए, तो नेक्स्ट वीडियो में हम यही ट्राई करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लो, ताकि आगे आने वाले वीडियो आपसे मिस ना हो। धन्यवाद दोस्तों।